How to fix the debited amount has been credited back to your bank account problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। दोस्तों कभी कभार क्या हो जाते हैं, हम जब ट्रांजेक्शन करते हैं, ठीक है, यहाँ पे गूगल पे हो गया या तो फिर फ़ोन पे हो गया, आप कहीं से भी अगर आप ट्रांजेक्शन कर रहा है या फिर अपना जो पैसा है वो ट्रांसफ़र कर रहा है, ठीक है, किसी बैंक अकाउंट के अंदर पे, तो आपको ऐसा प्रॉब्लम आ सकते हैं पेमेंट फेल करके, ठीक है। तो कई बार दोस्तों ऐसा इशू सामने आ जाते हैं, तो इसमें दोस्तों आप क्या सॉल्यूशन कर सकते हैं, कैसे करके आप जो पैसा है उसको भेज सकते हैं और कैसे करके आपका ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल होगा, पेमेंट सक्सेसफुल कैसे होगा और कैसे प्रॉब्लम जो कि आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। सबसे मेन चीज़ जो है वो ये कैसे करके आप पेमेंट को सक्सेसफुली क्रेडिट कर सकते हैं, आ, कैसे सेंड कर सकते हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर दोस्तों आपका जो है पेमेंट वो फेल हो रहा है, ठीक है, और ये किस तरीके का एरर है वो भी मैं आपको इस वीडियो पे बताऊंगा। तो वीडियो को आप शुरू से लेके अंत तक देखिए और वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको उसका लिंक भी मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर जो प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, पेमेंट फेल का इशू कब और क्यों होते हैं, सबसे मेन रीज़न दोस्तों कई बार क्या होते हैं, जब हम आ, पैसा सेंड करते हैं किसी को, तब हमारा जो नेटवर्क है या तो फिर सर्वर जो रहते हैं वो, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे ख़राब हो जाते हैं, तो उसके वजह से भी प्रॉब्लम आते हैं। और दूसरा क्या होता है दोस्तों, आप जो भी बैंक का डिटेल्स वगैरह आप यहाँ पे डाल रहे हैं वो दोस्तों अगर इनकरेक्ट निकला तो भी दोस्तों आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं, ठीक है। तो मेक श्योर आप जब भी कोई ट्रांजैक्शन करने जाते हैं तो बैंक का जो डिटेल्स होते हैं वो एक्यूरेट रहना चाहिए, ठीक है। अदरवाइज़ दोस्तों आपको इसी तरीके का प्रॉब्लम होते रहेगा और आप जो पैसा सेंड करने वाले हैं, ठीक है, वो दूसरों को भी जा सकते हैं, तो उसके वजह से भी दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो आपको वो जो डिटेल्स है बैंक का वो आपको सही से एक्यूरेटली यहाँ पे एंटर करना होगा, ठीक है। सबसे पहला आप ये कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको चेक करना है कि आपका जो एप्लीकेशन है उसका अप, अपडेट हुआ है कि नहीं है, ठीक है। कई बार दोस्तों अपडेट नहीं होने की वजह से भी ऐप जो है मिसबिहेव कर देते हैं, तो आपको वो भी चेक करके देखना पड़ेगा। उसके लिए आप प्ले स्टोर में जाइए, ठीक है, और अपना ऐप को सर्च कीजिए और उसके बाद में चेक कीजिए कि उस ऐप के अंदर पे आपको अपडेट की ज़रूरत है या नहीं है, ठीक है। अगर अपडेट शो करते हैं तो आपको अपडेट कर देना है, क्योंकि बग के वजह से भी प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो आपको ये भी करके देखना है। उसके बाद में दोस्तों आपको सॉल्व करना होगा नेटवर्क का इशू। नेटवर्क इशू अगर आपको फिक्स करना है तो आपको जाना होगा सेटिंग पर, ठीक है। यहाँ पे आपको सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन कर लेना है, सिस्टम को ओपन करना है। उसके बाद में दोस्तों आपको रीसेट ऑप्शन पे जाना है and then reset WiFi mobile and Bluetooth का ऑप्शन पे जाके एक बार नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर दीजिए। यहाँ पे मोबाइल पासवर्ड एंटर करना होगा, उसके बाद रीसेट सेटिंग पर क्लिक कीजिए और उसके बाद में दोस्तों जाइए ट्रांजिशन करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जाके दोस्तों आपको किस तरीके से पैसा सेंड करना है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आप यहाँ से ट्रांसफ़र कर पाओगे। उसके बाद में दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। लेकिन दोस्तों कई बार क्या होता है, बैंक के तरफ से भी प्रॉब्लम रहते हैं, ठीक है। मान लीजिए आप किसी अकाउंट पे ट्रांसफ़र कर रहे हैं, वहाँ पे फेल हो रहा है, दूसरे अकाउंट पे ट्रांसफ़र कर दिया, वहाँ पे सक्सेसफुल हो गया। तो क्या होता है कि आप जो पहला वाला पे ट्रांजेक्शन कर रहा है उस बैंक अकाउंट पे प्रॉब्लम हो सकते हैं, ठीक है। अगर वो सही से यूज़ नहीं कर रहा है, ठीक है, काफ़ी दिन से पड़ा हुआ है और ऐसे ही है, तो फिर दोस्तों उसमें प्रॉब्लम भी हो सकते हैं। तो इसके वजह से दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको एक बार बैंक पे जाके भी इसे बात करना पड़ेगा, ठीक है। कई बार दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है, बैंक के तरफ से प्रॉब्लम होते हैं, तो आप किसी बैंक एग्जीक्यूटिव का मदद भी ले सकते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है आपके बैंक अकाउंट के साथ में पैसा वगैरह ट्रांसफ़र ट्रांजेक्शन क्यों नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है। हो सकता है आपका बैंक बैंक का जो अकाउंट है वो इनएक्टिव हो, तो उसके वजह से भी हो सकते हैं। तो यही सारे रीजन्स है दोस्तों जिसके वजह से पेमेंट फेल होते हैं और जिसको आप कुछ सॉल्यूशंस के मदद से भी सॉल्व कर सकते हैं या फिर आपको पर्सनली फिक्स करना पड़ते हैं, ठीक है। सो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.